गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन मेरे चैनल Online Study Hub में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी कक्षा तीसरी के विषय परिवेश अध्ययन का पाठ ग्यारह है, पानी की बात कल्लू कौवे के साथ में आने वाले कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है। इसी तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी दिए मिलेंगे बच्चों। एक क्वेश्चन दिया मिलेगा और उसके चार ऑप्शन दिए मिलेंगे। आपको क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छी तरह से रीड करना है, समझना है कि क्या पूछा गया है। उसके बाद दिए गए ऑप्शंस को भी बारी-बारी से सबको पढ़ना है और फिर जो भी एक ऑप्शन आपको सही लगे कि ये वाला सही है, उसी पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या पूछा गया है, पाठ में वर्णित कौवे का क्या नाम है। ऑप्शन दे रखे हैं कल्लू, लीलू, मिंटू या चिंटू। तो इनमें से सही क्या है बताइए, कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन क, कल्लू। कौवे का नाम था कल्लू। सेकंड क्वेश्चन है कि कल्लू का घोंसला किस पेड़ पर था? ऑप्शन दे रखे हैं नीम का पेड़, पीपल का पेड़, शहतूत का पेड़ या शीशम। किस पर था पता है आपको? पाठ पढ़ा है ना बच्चों? तो देखिए पाठ पढ़ना हमारे लिए बहुत जरूरी है। सबसे पहले आप पाठ को पढ़ लीजिए और अगर आपने पाठ नहीं पढ़ा है तो मेरे चैनल Online Study Hub पर जाकर वहाँ पर आपका जो पाठ है ये पानी की बात कल्लू कौवे के साथ, उसकी मैंने वीडियो बना रखी है, उसको अच्छी तरह से देख लें और सुन लें। तो उसमें पाठ में आपके जो भी क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में, यानी कि जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो सभी आप आसानी से हल कर पाएंगे। तो देखिए कल्लू का घोंसला किस पेड़ पर था? ऑप्शन आएगा हमारा यहाँ पर ख, पीपल, पीपल के पेड़ पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है पानी का मुख्य स्रोत क्या है? ऑप्शन दे रखे हैं बारिश, कुआं, बर्फ या नल। तो बच्चों पानी का जो मुख्य स्रोत होता है वो इनमें से है बारिश। ऑप्शन आएगा हमारा यहाँ पर क। फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है कि बारिश का पानी बहकर कहाँ चला जाता है? यहाँ पर ऑप्शन देखिए, तालाबों में, नदी नालों में, भाप बनकर ऊपर आसमान में या उपरोक्त सभी। तो बच्चों जब बारिश होती है तो उसका कुछ पानी तो तालाबों में भी जाता है, कुछ पानी नदी नालों में भी जाता है और कुछ पानी भाप बनकर ऊपर आसमान में भी उड़ जाता है। तो हमारा ऑप्शन होगा घ, उपरोक्त सभी, यानी कि ऊपर दिए गए तीनों ऑप्शन सही हैं। अब यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन से काम में पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती? तो ऑप्शन दे रखे हैं स्नान करना। स्नान करना क्या होता है पता है बच्चों? स्नान करना होता है नहाना। तो भाई पानी के बिना तो नहाया ही नहीं जाता है ना, तो नहाने में तो पानी की जरूरत होती है। अब ख ऑप्शन देखते हैं, कपड़े धोना। भाई कपड़े भी पानी से ही धोए जाते हैं, है ना, बिना पानी के तो कपड़े भी नहीं धुलते, तो ये भी ऑप्शन सही नहीं है हमारा। अब ग ऑप्शन है झाड़ू लगाना। हाँ, झाड़ू लगाने में तो पानी की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि झाड़ू में तो सिर्फ हमें एक झाड़ू चाहिए और झाड़ू लगा लेते हैं, है ना। अब घ ऑप्शन भी देखिए, हमें चारों ऑप्शन देखना बहुत ज़रूरी है बच्चों। ये नहीं है कि कोई एक ऑप्शन दो ऑप्शन देख लिए और उसमें से आपको आंसर मिल गया और झट से आपने क्लिक कर दिया, ऐसा नहीं करना है आपको एग्जाम में। आपको जितने भी तीन ऑप्शन या चार ऑप्शन दे रखे हैं सभी बारी-बारी से पढ़ना है। अब देखिए घ ऑप्शन दे रखा है ब्रश करना, तो भाई ब्रश भी पानी की आवश्यकता पड़ती है ब्रश करने में भी, है ना। तो ऑप्शन क्या आएगा बताओ? ऑप्शन आएगा ग, झाड़ू लगाना। झाड़ू लगाने में पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती। अब सिक्स क्वेश्चन देखो कि तुम्हारे घर में पानी किस किस काम आता है? पीने में, कपड़े धोने में, बर्तन मांजने में या उपरोक्त सभी। तो देखो बच्चों, पानी पीने में भी काम आता है, कपड़े धोने में भी काम आता है और बर्तन मांजने में भी, तो इन तीनों में ही काम आता है। तो हमारा ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर घ, उपरोक्त सभी। अब सेवंथ क्वेश्चन देखो, क्या तुमने कभी इंद्रधनुष देखा है? उसमें कितने रंग होते हैं? तो बच्चों बताओ, इंद्रधनुष देखा है क्या? हाँ जरूर देखा मिलेगा, है ना। बारिश के दिनों में जब बारिश होकर रुक जाती है तो हमें आसमान में इंद्रधनुष दिखाई देता है। तो बताओ इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है आपके लिए आठ, सात, दस या इनमें से कोई नहीं। बताओ। सात, वेरी गुड, ऑप्शन आएगा हमारा यहाँ पर ख।
नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन है, कुछ काम ऐसे भी हैं जिन्हें करने के लिए पानी की ज़रूरत नहीं होती, पता करें। आपको पता है बच्चों, बहुत से ऐसे भी काम हैं जो हम करते हैं और हमें उनको करने में पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो देखिए, खाना बनाने के लिए, खाना बनाने के लिए तो पानी की आवश्यकता होती है, है ना? अच्छा, ये तो नहीं है ऑप्शन, ये नहीं आएगा। अब ख ऑप्शन देखते हैं, सोने के लिए। हाँ, सोने के लिए तो कोई पानी की ज़रूरत नहीं होती, है ना? अब ग ऑप्शन है फसल काटने के लिए। फसल काटने के लिए भी पानी की आवश्यकता नहीं होती, है ना? किसकी आवश्यकता होती है बताओ? दराती की आवश्यकता होती है, है ना? तो ऑप्शन यहाँ पर ख और ग ये दोनों सही हैं। और घ ऑप्शन में क्या दे रखा है देखो, ख और ग दोनों, तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा? घ ऑप्शन आ जाएगा। अब नाइन्थ क्वेश्चन है, पानी की बचत का कोई उपाय बताओ, पानी की बचत करने का। देखिए ऑप्शन है कि ब्रश करते समय नल को खुला छोड़ देना चाहिए, तो ये तो ऑप्शन सही नहीं है। अगर हम ब्रश कर रहे हैं और जितनी देर तक भी हमें दो मिनट तीन मिनट जितनी मिनट हमें ब्रश करने में लगते हैं उतनी मिनट अगर हम पानी को, नल को खुला छोड़ेंगे तो पानी तो वेस्ट जाएगा, है ना? तो ये ऑप्शन तो है नहीं। अब है कि कपड़े धोते समय आवश्यकता से ज़्यादा पानी का उपयोग करना चाहिए। अगर हम कपड़े धो रहे हैं तो हम अगर आवश्यकता से ज़्यादा पानी का उपयोग कर रहे हैं तो ये भी पानी को वेस्ट करना है, तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। अब तीसरा ऑप्शन देखिए कि नल को खुला नहीं छोड़ना चाहिए, और घ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, तो ये भी सही नहीं है, इनमें से कोई नहीं, कोई तो है, है ना? कौन सा है? नल को खुला नहीं छोड़ना चाहिए, ऑप्शन आएगा हमारा ग। अब टेंथ क्वेश्चन देखो कि घड़ों पर बोरी के टुकड़े क्यों लपेटे जाते हैं। आपने देखा होगा ना बच्चों कि घड़ों के ऊपर आपकी मम्मी भी ऐसे ही बोरियाँ लपेटती होंगी, कपड़े लपेटते होंगे, है ना? क्यों लपेटते हैं वो पता है? देखो ऑप्शन दे रखे हैं, घड़े को सजाने के लिए नहीं, घड़े को सजाने के लिए नहीं होते, और घड़े को मजबूत बनाने के लिए नहीं, इससे कोई घड़े मजबूत थोड़े बनते हैं, ये भी ऑप्शन सही नहीं है। अब ग ऑप्शन देखिए, पानी ठंडा रखने के लिए, और घ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा ऑप्शन आना चाहिए? ऑप्शन आएगा ग, पानी को ठंडा रखने के लिए। अगर घड़ों पर बोरी या कोई कपड़ा लपेटा जाता है तो वो पानी को ठंडा रखने के लिए ऐसा किया जाता है। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही।
अगर आपने मेरे चैनल Online Study Hub को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।